श्रीदेवी की खूपसूरती बन गई थी अनिल कपूर के करियर तारोडा सबख सिखाने के लिए कि थी एक गलती श्रीदेवी और अनिल कपूर ने असी के दशक में मिस्ट इंडिया से लेकर लमहे तक कई हिट फिल्में दी हैं दोनों की जोड़ी को दशक बहुत पसंद करते थे लेकिन एक समय ऐसा आया जब अनिल कपूर श्रीदेवी से नफरत करने लगे थे इसी के चलते उन्होंने एक बहुत बढ़ी गलती की थी दरसल जब भी दोनों के साथ में कोई फिल्म आती थी तो सारा स्टार डम श्री ले जाती थी दोनों ही अपने करियर के पीक पर थे फिर एक समय ऐसा आया कि अनिल को श्री के इस स्टार डम से डर लगने लगा सीनियर जर्निलिस्ट सुभाष के जहां ने अपने एक इंटर्व्यू में बताया था धीरे धीरे श्री अनिल से ज़्यादा बड़ी स्टार बन गई थी जिसे अनिल बरदाश्ट नहीं कर पा रहे थे इसी के चलते अनिल ने श्री के साथ दो ब्लॉकबस्टर फिल्में रिजेक कर दी थी यहां अनिल की बहुत बड़ी भूल थी जिस पर बाद में उन्हें पच्चतावा हुआ था इन में से एक थी चाल बाज और दूसरी थी चान्दनी जब अनिल को लगता था कि हीरो का किरदार हीरोईन के मुकाबले दमदार नहीं है तो वो फिल्म करने से मना कर देते थे इसी के चलते एक फिल्म का नाम अनिल कपूर के किरदार पर मिस्टर इंडिया रखा गया था बाइनी कपूर ने दोनों को लेकर रूप की रानी चोरों का राजा बनाई थी यह उस समय की सबसे महेंगी फिल्म थी लेकिन यह बॉक्स आफिस पर बुई तरह फ्लॉप हो गई बाद में दोनों के बीच स्टारडम की ये लड़ाई खत्म हो गई थी जब श्री देवी का निदन हुआ तब अनिल बोनी के परिवार के साथ मजबूती से खड़े रहे खबरों की माने तो जाहनवी और खुशी मा के निदन के बाद अनिल कपूर के घर पर शिफ्ट हो गई थी अनिल अंदर से इतने मजबूत है कि श्री देवी की आखरी यात्रा के समय भी उन्होंने अपनी आखों में आसू नहीं आने दिया था